नमस्कार, Raaznama T V पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
ऋतिक रोशन और दीपिका पादुकोण स्टारर फिल्म फाइटर इस महीने पच्चीस जनवरी को रिलीज होने वाली है। ढाई सौ करोड़ में बनी इस फिल्म का टीजर जारी कर दिया जा चुका है। हालांकि फिल्म को कोई बच नहीं है, इसे मेकर्स चिंतित है। फिल्म के टीजर और गाने को मिले ठंडे रिएक्शन से मेकर्स ने अब प्रमोशन एक्सपेंस पर लिमिट लगा दी है। हाइप क्रिएट करने के लिए मेकर्स चाहते थे कि शाहरुख फिल्म में कैमियो करे, लेकिन उन्होंने भी इनकार कर दिया है। वहीं दीपिका पादुकोण भी मेकर्स से नाराज है। एक रिपोर्ट के अनुसार फाइटर के डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद ने शाहरुख खान से रिक्वेस्ट की थी कि वो फिल्म में कैमियो करे, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। रिपोर्ट की माने तो शाहरुख फिल्म के जॉनर की वजह से इसका हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं। रिपोर्ट की माने तो दीपिका पादुकोण भी फिल्म फाइटर के मेकर्स से नाखुश है। बताया जा रहा है कि फिल्म को चर्चा में लाने के लिए मेकर्स का पूरा फोकस सिर्फ ऋतिक रोशन पर है। टीजर के बाद सिर्फ ऋतिक की मामूली चर्चा हुई और दीपिका का कहीं कोई जिक्र नहीं है। रिपोर्ट में सूत्र के हवाले से लिखा गया है कि फिल्म फाइटर के गाने शेर खुल गए से काफी उम्मीदें थी, लेकिन गाना भी चर्चा में नहीं रहा। ऐसे में मेकर्स चाहते थे कि बैंग बैंग सॉन्ग चैलेंज की तरह इस गाने को सेलेब्स की मदद से प्रमोट किया जाए।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।